हेलो एवरीवन, आपका स्वागत करता हूं मैं back to school के चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एकीकृत शिक्षा क्या है, integrated education के ऑब्जेक्टिव क्या हैं, what is integrated education and what are its main aims and objectives and uses, इन सब के बारे में बात करेंगे। और हमने नौ ऐसे की पॉइंट्स निकाले हैं जहां से क्वेश्चन हमेशा बनते हैं। DSSSB special educator के लिए ये क्लास है। DSSSB के प्राइमरी टीचर वाले जो स्टूडेंट्स है, आपके सिलेबस में भी ये चीज़ आती है, PEDAGOGY में, ctet के अंदर भी आती है ये पाँच नंबर की समावेशी शिक्षा के क्वेश्चंस के अंदर। तो आप नीचे जब ये कमेंट्स करते हो सर क्या ये आएगा, तो मुझे ऐसा लगता है या तो मैं बेवकूफ़ हूँ या ऐसा पूछने वाले स्टूडेंट है। बिल्कुल ऐसी सिंपल सी बात है, जब वीडियो के शुरू में ही मैंने आपको बता दिया कि सबके लिए है, तो उसके बाद भी आप ये वीडियो देखकर नीचे कमेंट करते हो क्या सर ये उसके लिए भी है, तो ये चक्कर मुझे समझ में नहीं आता है। आज के ये जो वीडियो होगी बिल्कुल सिंपल क्लियर कट बता देता हूं, यहां से क्वेश्चन आने ही आने हैं। You love it, you hate it, I don't care, लेकिन ये वीडियो आपको कुछ नंबर देकर ज़रूर जाएगी। तो दोस्त ये जो एक ही टॉपिक को थंबनेल पे यूपी टेट लगाकर अलग बेचना, ctet के नाम लगाकर अलग बेचना, DSSSB लगाकर अलग बेचना अलग अलग बार, ताकि ऐसा क्यों होता है, ताकि ये जो कॉमन टॉपिक है वो दूसरे वाले ना देख ले कहीं, ताकि दूसरे वालों को भी तो वो पेड चीज बेचनी है। ऐसा मैं करता नहीं हूं, इसलिए मैं बोलता हूं जो चीजें मैं आपको कराता हूं बेझिझक देखिएगा, आपके एग्जाम में वो आएंगे ही आएंगी। मैं फट्टे बदलकर बोर्ड बदलकर चीजें बेचता नहीं हूं, इसलिए आप लोग ऐसे कमेंट करते हो। तो दोस्त सीधी सिंपल सी बात है, जो चीज़ आपके लिए डालूं वो ज़रूर देखो, और जिस चीज़ की भी तैयारी कर रहे हो उसका सिलेबस उठाओ। आपको पूछने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी ये आएगा या नहीं आएगा, अगर आपने सिलेबस देख रखा होगा। और आपने अगर सिलेबस ही नहीं देख रखा होगा तो आपका तैयारी करने का, वीडियो देखने का फ़ायदा ही नहीं है फिर कुछ। मैं कड़वा बोलता हूँ लेकिन ऐसा बोलता हूँ जो आप लोगों के काम आएगा। सीरियस स्टूडेंट ही मेरे साथ जुड़े हुए आपको दिखाई देंगे, तो सीरियस हो जाओ आप। तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं एकीकृत शिक्षा, जो सबके लिए इंपॉर्टेंट है। अब भी अगर ऐसे कमेंट आएंगे तो मैं उनका स्क्रीनशॉट लूंगा और नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि देखो इतना बोलने के बाद भी सेम कमेंट आ रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं आगे आज की क्लास को। दोस्तों एकीकृत शिक्षा क्या है? देखिए ये एक प्लान है, एक ऐसा सिस्टम है जिसमें एजुकेशन दी जाती है। आपने देखा होगा नॉर्मल एजुकेशन सिस्टम जो एक्स वाई जेड स्कूल आपके घर के आसपास है, जिसमें सामान्य बच्चे पढ़ते हैं, नॉर्मल बच्चे होते हैं क्लास में एक जैसे, उनके लिए एक सामान्य शिक्षा प्रणाली है। लेकिन कुछ बच्चे विशिष्ट होते हैं। विशिष्ट शिक्षा को सामान्य शिक्षा के साथ जोड़ने वाली एक कड़ी है ये।
जो समान शिक्षा के पहलू को ज़्यादा जोर देती है। ये समान शिक्षा की तरह होती है। इसमें डिसेबल्ड चाइल्ड सामान्य बच्चों के साथ पढ़ना चाहता हो अगर कोई, तो वह पढ़ सकता है। दूसरे शब्दों में कहें तो एक ऐसी शिक्षा व्यवस्था जिसमें स्पेशल चाइल्ड को सामान्य बालकों के साथ शिक्षा प्रदान की जाती है, यानी विकलांग बच्चों को मेन स्ट्रीम स्कूलों में भेजना, यह भी आप इसको बोल सकते हैं। ये जो सिस्टम है भारतीय संविधान के सिद्धांतों का पालन करती है। हालांकि इन स्पेशल चाइल्ड को पढ़ाने के लिए special educator की ज़रूरत पड़ सकती है, लेकिन ये जो स्कूल होते हैं जिनके अंदर इंक्लूसिव एजुकेशन होती है, उसमें पहले से ही पढ़ा रहे शिक्षकों को थोड़ा बहुत ट्रेन करके इनको पढ़ाने के लिए कह दिया जाता है। ठीक है, ना तो पाठ्यक्रम में बदलाव किया गया है और ना ही अपंग बच्चों के लिए इनको इन स्कूलों को अनुकूल किया गया है, और ना ही इतना अच्छा स्ट्रक्चर है कि इससे किसी को फायदा पहुंच सके। तो ये सिर्फ नाम नाम की एजुकेशन सिस्टम है। यानी कि मान लो एक सामान्य बच्चों के साथ आप विशिष्ट बच्चों को बैठाकर पढ़ाना चाहते हो, बहुत अच्छी बात है, ऐसा ही होना चाहते हो। इन्होंने एम तो ले लिया जब ये शुरू किए integrated education कि हमें जो मेन स्ट्रीम है, यानी कि जो सामान्य बच्चों के जो स्कूल हैं एक्स वाई जेड, जो निन्यानवे परसेंट हैं आप देखते हैं, उसमें सिर्फ सामान्य बच्चे पढ़ते हैं, कि इन मेन स्ट्रीम में भी आप डिसेबल्ड चाइल्ड, स्पेशल चाइल्ड को जोड़ो, यानी कि इन स्कूलों में भी स्पेशल चाइल्ड होने चाहिए। तो चलो ये ऐसा सिस्टम बना दिया कि इसमें सामान्य बच्चों के साथ सामान्य स्कूलों में ये बैठकर पढ़ेंगे, लेकिन इनको सेवा भी तो दी जानी चाहिए। अब विशिष्ट बच्चों के लिए नॉर्मल टीचर नहीं होते, इनके लिए होते हैं स्पेशल टीचर। मान लो एक ऐसी क्लास है, एक सिनेरियो देखो कि एक ऐसी क्लास है जिसमें स्पेशल चाइल्ड भी है और नॉर्मल चाइल्ड भी है, तो ऐसे में दो टीचर होने चाहिए। एक टीचर होना चाहिए नॉर्मल बच्चों के लिए, एक होना चाहिए स्पेशल बच्चों के लिए। ऐसा समावेशी शिक्षा में होता है, लेकिन अभी समावेशी शिक्षा शुरू नहीं हुई थी, ये इंटीग्रेटेड थी। इसमें सिर्फ क्या किया गया था कि बस नाम नाम के लिए डिजेबल बच्चा नॉर्मल बच्चों के साथ बैठकर पढ़ सकता है, लेकिन ऐसा वो करेगा क्यों? क्योंकि उसे कोई भी फैसिलिटी नहीं दी जाएगी। याद रखना, इसमें कोई भी फैसिलिटी नहीं है, कोई भी लाभ बच्चों को नहीं मिलेगा। यानी कि अगर कोई मान लीजिए जिसको देखने में दिक्कत है, जिसको सुनने में दिक्कत है, तो ना तो देखने वाले को चश्मा मिलेगा, ना जिसको सुनने में दिक्कत है उसको कुछ ऐसी चीज दी जाएगी जिससे कि वो सुन पाए। ठीक है, और यहां पर जो दूसरा टीचर है जो स्पेशल बच्चों को पढ़ाने वाला होना चाहिए वो भी नहीं था। इसमें क्या किया गया है, जो पहले से ही जो टीचर नॉर्मल बच्चों को पढ़ा रहे हैं उनको ही थोड़ा ट्रेन कर दो। यानी कि जो टोनी मोनी शोनी मैडम आपके बच्चों को ठीक से नहीं पढ़ा रही है, प्राइमरी में क्या पढ़ाई होती है, उनको ही अगर बोलो कि स्पेशल बच्चों को भी पढ़ाएं, वो नॉर्मल बच्चों को नहीं पढ़ा पा रहे, वो स्पेशल बच्चों को क्या पढ़ाएंगे।
समझ में आई बात? और सिलेक्शन प्राइमरी के परमानेंट टीचर का तो हो नहीं रहा, कॉन्ट्रैक्ट वॉन्ट्रैक्ट पे ही ले रहे हैं आजकल, तो उनसे नॉर्मल बच्चे पढ़ाए नहीं जा रहे, उनसे आप स्पेशल बच्चों को पढ़ाने की बात कर रहे हो, तो ये अनरियलिस्टिक है। इसका परिणाम क्या हुआ है? इसका परिणाम ये हुआ है कि कोई भी लाभ नहीं मिला। अब इसके उद्देश्य क्या थे वो देख लें। उद्देश्य एक ही था इसका मेन, कि कैसे भी करके एक ऐसा कंसेप्ट लाया जाए जिसमें सामान्य बच्चा विशिष्ट बच्चे के साथ मिलकर बैठकर पढ़े, चाहे आप उसे सेवा बिल्कुल ना दो। दूसरा, सामान्य और विशिष्ट बच्चों की शिक्षा को समान अवसर प्रदान करना। अवसर दे दिए लेकिन सहायता नहीं दी। विशिष्ट बालक बिना किसी भेदभाव के शिक्षा प्राप्त कर सके, बिल्कुल ठीक है, मेन स्ट्रीम में उनको एंट्री करने का मौका दे दिया इंक्लूसिव इसने, integrated education ने। एकीकृत शिक्षा व्यवस्था विशिष्ट बालकों के प्रति हीन भावना को खत्म करने के लिए बनाई गई थी। देखिए, आप माने ना माने, हमारी पीढ़ी से पहले की पीढ़ी, उनको अगर आप देखें तो इस समाज में 70% से ज़्यादा आदमी इन स्पेशल जो व्यक्ति होते हैं उनको देखकर ऐसे बिहेव करते हैं जैसे ये हमारे समाज का हिस्सा नहीं है, कुछ अलग है, मतलब हीन भावना से देखते हैं। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि बचपन में कभी वो ऐसे व्यक्तियों के साथ रहे नहीं। मान लो आप बचपन से एक क्लासरूम में ऐसे क्लासरूम में बैठकर पढ़ रहे हो जहां पर बचपन में भी आपके साथ ऐसे बच्चे बैठकर पढ़े, वो आपके दोस्त भी होंगे। ऐसे में आपने देखा है विशिष्ट बच्चों का कोई सामान्य दोस्त नहीं होता। क्यों? क्योंकि बैठकर साथ पढ़ने का मौका ही नहीं मिलता, दोस्त तो तभी बनते हैं। तो हीन भावना तभी खत्म होगी जब शुरू से ही विशिष्ट बच्चे सामान्य बच्चों के साथ बैठकर पढ़े, तभी से यारी दोस्ती साथ बैठकर पढ़ना। और समाज में ये जो हीन भावना की तरफ देखते हैं, हीन भावना को लेकर, वो देखना नहीं होगा। तो बस हीन भावना को खत्म करना भी इसका मेन एम था कि बाद में एक और नया सिस्टम ला देंगे जो है, जिसका नाम हम समावेशी शिक्षा कर देंगे, जिसमें और ज़्यादा हम एडिशनल बच्चों को मदद दे दें। विशिष्ट बालकों को समाज में प्राकृतिक वातावरण में समायोजन करने हैं, तो बिल्कुल ठीक है, विशिष्ट बालकों के लिए एक विशिष्ट वातावरण बनाना पड़ता है जिसमें वो सीख सकें, क्योंकि उनकी कुछ अलग आवश्यकताएं होती हैं जो सामान्य बच्चों की आवश्यकताओं से बिल्कुल अलग है। तो सामान्य वातावरण में भी ये बच्चे एडजस्ट कर सकें, इसीलिए भी ये किया गया। ठीक है। एकीकृत शिक्षा अपंग बच्चों को सामान्य बच्चों के एक ही विद्यालय में एक ही छत के नीचे पढ़ने का मौका देती है, बिल्कुल ठीक है, मेन स्ट्रीम में एंट्री। यदि शिक्षा अपंग बालकों के मनोवैज्ञानिक तौर पर मनो मनोबल को बढ़ाता है। मैंने आपको क्या बताया, साइकोलॉजिकल जो इंफीरियोरिटी फील करते थे स्पेशल स्टूडेंट्स कि हमें मेन स्ट्रीम में जाकर पढ़ने का मौका नहीं दिया जा रहा, या वो इतना फील ना करे, लेकिन जो ये सामान्य लोग होते हैं हमारे जैसे, वो ये फील करते हैं कि ये ऐसे हैं। मैं ये नहीं कर रहा सभी करते हैं, लेकिन अनएजुकेटेड आदमी या कुछ एजुकेटेड होकर भी ऐसे गधे होते हैं जो ऐसा फील करते हैं। तो आपने देखा होगा कि जितने भी स्पेशल होते हैं ये स्टूडेंट, ये मनोवैज्ञानिक तौर पर थोड़े से कमजोर होते हैं, यानी कि ये थोड़े से मनोवैज्ञानिक तौर पर इनका मनोबल घटता है। क्यों? क्योंकि इनकी इंद्रियां, इनका शरीर पूरी तरीके से नॉर्मल जैसा नहीं होता। तो अगर इनको आप नॉर्मल की तरह बिहेव करोगे तो इनका मनोबल बढ़ेगा, मनोवैज्ञानिक। अपंग बालकों को आत्मनिर्भर बनने में मदद करता है, बिल्कुल मदद करता है। थोड़ी सी मदद दी, सामान्य बच्चों की तरह इन्होंने बिहेव किया और इन्होंने समझा हमारी लाइफ भी नॉर्मल है। यह सोशल इंटीग्रेशन को भी सुनिश्चित करता है। बिल्कुल समाज के अंदर रहने वाले व्यक्ति जो बेशक विशिष्ट हों, थोड़े से स्पेशल हों, उनकी जगह को भी ये पक्का करता है। और सोशल इंटीग्रेशन यानी कि समाज में हर व्यक्ति को मिलजुल कर रहने का जो भाव है उसको भी बढ़ाता है। ये राइट टू एजुकेशन का पालन करता है, यानी कि कोई बच्चा 6 से 14 साल का है, वो अगर विशिष्ट है तो क्या आप उसके शिक्षा के अधिकार को उससे छीन सकते हो? बिल्कुल नहीं छीन सकते। तो इसीलिए राइट टू एजुकेशन का भी ये पालन करता है। यह संविधान के सिद्धांत प्रिंसिपल ऑफ इक्वालिटी का भी अनुपालन करता है, यानी कि बेशक आप विशिष्ट हैं शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, सामाजिक रूप से, संवेगात्मक रूप से, भाषिक रूप से, आप किसी भी प्रकार से विशिष्ट हैं, लेकिन आप समान हैं सामान्य बच्चे के, आपको भी वही अधिकार मिलेंगे जो एक सामान्य बच्चे को मिलने चाहिए। इसी को ध्यान में रखते हुए एकीकृत शिक्षा बनाई गई। अब इसके लाभ क्या थे वो मैंने आपको बता दी, हानि क्या थी वो तो आपको मैंने इन्हीं के अंदर ही बता दी कि ना तो सामान्य बच्चों के साथ अगर ये बैठने की व्यवस्था की गई, ना तो कोई सहारा दिया गया, ना इनकी फाइनेंशियल हेल्प की गई, और तो और सीढ़ियों के बजाय वो भी नहीं बनाए गए, क्या बोलते हैं उनको, रैंप भी नहीं बनाए गए, अलग से इनके लिए शौचालय बनाए जाते हैं वो नहीं, पानी पीने का अलग वो नहीं, अलग से special educator वो नहीं, सामान्य टीचर्स को ही कुछ थोड़ा सा प्रशिक्षण दे के पढ़ा दिया जाता है। तो दोस्त आज की ये वीडियो integrated education की मैंने डीपेस्ट वीडियो दी है यूट्यूब पर। लोग इसे हवाबाजी बोलेंगे, रूड होना बोलेंगे, लेकिन रूड नहीं है, हवाबाजी नहीं है, ये सच्चाई मैं आपको बता रहा हूँ, सच्चाई निकलनी होती है कड़वी। तो दोस्त आप लोग भी तैयारी करते रहो, और जितने भी स्टूडेंट मेरे साथ जुड़े हुए हैं, कोई भी एग्जाम हो धरती के ऊपर टीचिंग का जो कंटेंट आपको दे रहा हूं वो सब में आएगा। तो स्पेशल वालों, आपकी छठी सातवीं वीडियो थी, इसको जरूर लाइक कीजिएगा। इससे अगली वीडियो क्या होगी आपके लिए, इससे अगली वीडियो आपके लिए होगी जिसमें मैं इससे जो बेटर, जो विशिष्ट बच्चों के लिए सामान्य बच्चों को जोड़ने वाली जो प्रणाली बनाई गई, समावेशी शिक्षा, इंक्लूसिव एजुकेशन, वो क्या होती है उसके बारे में हम काफ़ी डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। तो अब आपको करना क्या है, इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और डेली क्लासेस को लेना है, क्योंकि दोस्त जितने ज़्यादा आप लोग मुझसे जुड़ते हो उसी से मुझे मोटिवेशन मिलता है। और यूट्यूब का एल्गोरिदम भी ऐसा है कि जब तक आप इसे शेयर नहीं करोगे, खास करके कमेंट नहीं करोगे, तब तक दोस्त यूट्यूब को लगेगा कि ये वीडियो अच्छी नहीं है। और दोस्तों आपको पता है कि अच्छी चीज़ें आगे पहुंचनी चाहिए, तो प्यार दीजिएगा इस वीडियो को, लाइक कीजिएगा, दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं। ऐप की ओटीपी की प्रॉब्लम सॉल्व करने में लगा हुआ हूं दोस्तों, दिन रात, बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगी, don't worry. Take care दोस्तों।